ये देखो, फिर से घूम फिर के आ जाएँ।
Friends, myself Dr. Parmar and you are watching my channel Rmp Info. मित्रों, अक्सर हम गाय, भैंस, बकरी आदि पशु पालते हैं तो केवल दूध उत्पादन के लिए। तो आ, मित्रों, इस दूध उत्पादन के लिए खास तौर पर जो सिस्टम कार्यरत है उसे रिप्रोडक्टिव सिस्टम कहते हैं, जनन प्रक्रिया कहते हैं। तो इस रिप्रोडक्टिव सिस्टम में जो अलग-अलग रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं यानी जननांग होते हैं, तो वही जननांग, वही जननांग इस दूध उत्पादन प्रक्रिया में मददगार होते हैं। तो आज हम इस जननांगों के बारे में प्राथमिक जानकारी लेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। फ्रेंड्स, प्रथम यह जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है उसे हम दो भागों में बांटेंगे। प्रथम भाग है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और दूसरा भाग है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। प्रथम हम मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में जानकारी लेंगे, यानी बुल यानी सांड के जननांग के बारे में जानकारी लेंगे। तो हम प्रथम यह पहला फोटो देखिए, इसमें तीन ग्लैंड्स दिखाए हैं हमने। तीन ग्लैंड्स के नाम है जो उसके नाम इस प्रकार है, सेमिनल वेसिकल, दूसरा प्रोस्टेट ग्लैंड और तीसरा है काउपर्स ग्लैंड। इन सब नीचे, उन सब के नीचे ब्लू कलर की लाइन हमने लगाई है। ये ब्लू कलर लाइन वाले तीन ग्लैंड्स है। ये तीन ग्लैंड जो होते हैं वो सीमेन और स्पर्म्स तैयार करते हैं। उनका काम है सीमेन और स्पर्म्स तैयार करना। अब दूसरा फोटो देखिए मित्रों, ये दूसरे फोटो में क्या है, जननांग बताए हमने, आ, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के पांच है। टेस्टिज, पहला टेस्टिज, दूसरा वास डिफरेंस, तीसरा ब्लैडर, चौथा यूरेथ्रा, पांचवा पेनिस। इन सब के नीचे हमने रेड कलर से लाइन लगाई है, रेड कलर की लाइन। तो टेस्टिज में क्या है, तो स्पर्म्स स्टोर होते हैं, वो जो आते हैं उधर तीन काउ ग्लैंड्स रहते हैं, उसमें से जो आते हैं वो सब टेस्टिज में स्टोर होते हैं। फिर वो वैस डिफरेंस द्वारा यूरेथ्रा में जाते हैं और यूरेथ्रा द्वारा पेनिस में जाते हैं, पेनिस के द्वारा ये सब मेल स्पर्म्स फीमेल वजाइना में इजाकुलेट होते हैं। फ्रेंड्स, अब नंबर दो पे हम फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में जानकारी लेंगे, यानी काऊ के जननांग के बारे में जानकारी लेंगे। तो यह पहला फोटो देखिए, उसमें लगभग सेवन यानी सात जननांग बताए गए हैं और उसके नीचे रेड कलर की लाइन लगाई गई है। तो पहला है वल्वा, दूसरा वजाइना, तीसरा सर्विक्स, चौथा यूटेरस, पांचवा यूटेराइन हॉर्न्स, छठा ओविडक्ट और सातवां ओवरी। मित्रों, यह सात महत्व के ऑर्गन्स है। उसी तरह, ठीक उसी तरह ये दूसरा फोटो भी देखिए, उसमें भी ये अलग लाइन से अलग तरह से ये सात पार्ट्स दिखाए गए हैं, ब्लू कलर लाइन में दिखाए गए हैं। तो पहला वल्वा, वजाइना, तीसरा सर्विक्स, चौथा यूटेरस, यूटेराइन हॉर्न्स, पांचवा, छठा फैलोपियन ट्यूब और सातवां ओवरी। तो अब आपको मित्रों, अब आपको फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स के पूरे समझ में आ गए होंगे। तो मित्रों, आपको मालूम ही है कि जब काउ हीट में आती है तो वह ओवरी में से एक ओवम यानी अंडा छोड़ती है और यूटेरस में अंडा आता है और अन्य डिस्चार्ज भी करती है। तो उसी तरह जब हम उस काउ को नेचुरल सर्विस पे ले जाते हैं तो बुल यानी सांड भी उस काउ पे माउंट करके अपने टेस्टिस में स्टोर किए गए स्पर्म्स को पेनिस द्वारा काउ के बच्चेदानी में प्रवेश कराता है और बच्चेदानी में जो ओम रहता है उसे फर्टिलाइजेशन करके एक जाइगोट बन जाता है और यह जाइगोट बच्चेदानी के अंदर के एक मेम्ब्रेन पे यानी पर्दे पे चिपक जाता है और धीरे धीरे काऊ के द्वारा उसे सब कुछ नरिशमेंट मिलता है और उसका विकास होता है मित्रों। और जब वह ढाई के तीन मास का गर्भ हो जाता है तो एआई तो एआई वर्कर द्वारा उसे पीडी करके उसका पक्का निदान किया जाता है, डायग्नोस किया जाता है। मित्रों, ठीक ठीक इसी तरह आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन यानी कृत्रिम बीजदान में भी होता है। जब काउ हीट में आती है, एआई वर्कर उसे आर्टिफिशियल एआई गन द्वारा एआई करता है और ठीक सर्विक्स और काउ के यूटेरस में स्पर्म्स फ्लूइड्स को जमा कराता है और तीन महीने के बाद उसका पीडी करके डायग्नोस किया जाता है और नाइन मंथ्स के बाद काउ का अभियांत होता है। मित्रों मित्रों लास्ट में मैं आपको इन पशु के रिप्रोडक्शन पार्ट्स के कुछ छोटे छोटे कुछ छोटे मोटे डिसीज के बारे में भी जानकारी देना चाहता हूँ। तो मित्रों, गाय में कभी कभी ओवरी का प्रॉब्लम रहता है, सिस्टिक ओवरी का प्रॉब्लम रहता है, बच्चेदानी में मेट्राइटिस या पायोमेट्रा भी हो सकता है और कभी कभी पशु हिट में भी नहीं आता। तो इन छोटी छोटी बीमारियों का इलाज डॉक्टर साहब को योग्य समय सर बुलाकर करवा लेना चाहिए, जिससे अपना पशु समय सर ठहर जाए, उसका अभियान समय सर हो और अपने को दूध का योग्य सप्लाई भी चालू रहे। तो मित्रों, इस वीडियो को, इस वीडियो से आपको बहुत ही जानकारी मिली होगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब न किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें। Thank you, thank you very much.